हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। आज की वीडियो में क्या लेके आए आप लोगों के लिए, देखिए फार्मास्यूटिक्स की हमने सीरीज स्टार्ट करी थी ना, ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस हम लोग फार्मास्यूटिक्स के डिस्कस करके जो है इसमें देख रहे थे। ओके, प्रीवियस ईयर के जितने भी फार्मास्यूटिक्स के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं अपने फार्मासिस्ट एग्जाम में, उनको हम लोग सॉल्व कर रहे थे। ओके, तो देखिए थ्री हंड्रेड तक ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस करके मैंने थ्री हंड्रेड तक आपको जो है प्रोवाइड करा देते। अभी जो है नेक्स्ट इसमें आगे क्वेश्चन इसमें हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। ओके, और ये क्वेश्चन जो है आपके सभी जो फार्मासिस्ट एग्जाम है सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले, जितने भी अभी आपके एग्जाम्स होने सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कितने स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करने से पहले देखिए अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। ओके, देखिए क्वेश्चन हमारा according to Indian pharmacopoeia the statement of sparingly soluble at twenty degree to thirty degree mean approximately volume of solvent in M L per gram of solute. जो सोल्यूबिलिटी का जो आपका टेबल है ना, तो उसके ऊपर क्वेश्चन है। तो कि देखिए स्पैरिंगली सोल्यूबल के लिए बस आपने देखना है, स्पैरिंगली सोल्यूबल के लिए पूछा हुआ आप लोगों से। देखिए फ्रॉम वन टू टेन, तब from thirty to hundred, from ten to thirty, from thousand hundred to thousand दिया है। तो देखिए स्पैरिंगली सोल्यूबल के लिए आपका होता है option B from thirty to hundred होता है। ओके, तो आपका आंसर तो ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए ये जो है आपको सारी टर्म पता होनी चाहिए, इसके ऊपर देखिए सीधे क्वेश्चन बनते हैं। देखिए सॉल्युबिलिटी लिखी हुई तरफ very soluble, freely soluble, soluble, sparingly soluble, slightly soluble, फिर आता है आपका very slightly soluble, practically insoluble. Okay, और इधर देखिए relative quantity of solvent to dissolve in one part of solute. Okay, तो देखिए वेरी सोल्यूबल के लिए आपका लेस देन वन पार्ट होता है, फ्रीली सोल्यूबल के लिए one to ten part. Okay, soluble के लिए टेन टू थर्टी पार्ट, और स्पैरिंगली सोल्यूबल जो हमारे क्वेश्चन में हमसे पूछा हुआ था from thirty to hundred part. Okay, slightly soluble के लिए फ्रॉम हंड्रेड टू थाउजेंड पार्ट हो जाएगा, और जो वेरी स्लाइटली सोल्यूबल के लिए thousand to ten thousand parts और प्रैक्टिकल इनसॉल्यूबल के लिए मोर देन टेन थाउजेंड पार्ट्स हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए आपका चाइल्ड डोज कैलकुलेशन के जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलाज है ना उसके ऊपर है। देखिए if adult dose is sixty M G, देखिए आपको अडल्ट डोज सिक्सटी एम जी दिया हुआ है, and child weight is fourteen K G, और चाइल्ड का वेट है फोर्टीन के जी है। The child dose as per Clark formula, तो आपको फॉर्मूला का नाम भी बता दिया है ना, क्लार्क फॉर्मूला लगा के आपने चाइल्ड का डोज कैलकुलेट करना है। ओके, अब क्लार्क फॉर्मूला क्या होता है, देखिए वेट ऑफ द चाइल्ड, तो वेट जो है चाइल्ड का कितना दिया हुआ है फोर्टीन, अभी केजी में दिया हुआ है वेट। ओके, तो केजी में है तो नीचे सेवेंटी लगाएंगे, अगर पाउंड में होता तो वन फिफ्टी लगा देते है ना। तो into adult dose, adult dose कितनी दी हुई है आपको सिक्सटी एम जी दी हुई है। ओके, तो आप इसको काट के इसका आंसर निकाल दीजिए, ट्वेल्व एम जी आपका आंसर आ जाएगा, option C. Okay, next question देखिए, which of the following type is an inhalational dosage form. देखिए एरोसोल्स, कैप्सूल, टैबलेट, सपोजिटरी। तो इनमें से बताइए इनहेलेशनल में आपका एरोसोल्स आते हैं ना, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not a test for purity. तो इनमें से कौन सा है टेस्ट फॉर प्योरिटी नहीं है? Specific gravity, melting point, boiling point, quantity of sample. तो बताइए कौन सा नहीं है, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा, क्वांटिटी ऑफ सैंपल। नेक्स्ट है insulin should be stored at a temperature. तो इंसुलिन का स्टोरेज टेम्परेचर आप लोगों से पूछा है तो टू टू एट डिग्री सेल्सियस हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट है मो स्केल डील विद। तो देखिए मो जो, ये मो जो है एक साइंटिस्ट का नाम है, उनके नाम उन्होंने जो है इसके बारे में बताया, तो उनके नाम से जो है स्केल डेवलप हुआ, मो स्केल जिसे बोलते हैं। तो इसमें क्या है, देखिए टफनेस ऑफ मिनरल सब्सटेंस, देखिए टफनेस नहीं हार्डनेस होता है, जो आपको ऑप्शन डी में hardness of mineral substance. Okay, तो इसके अकॉर्डिंग ना ये देखिए इसमें वन टू टेन तक क्राइटेरिया होता है। ओके, और जो हार्डेस्ट होता है डायमंड होता है। ओके, जिसका कितना होता है मो स्केल में, जिसकी वैल्यू टेन होती है, सबसे हार्ड, मतलब कि इसमें वन टू इस टाइप से इसमें होते हैं। ओके, तो जैसे जैसे वन से आगे जाएंगे वैसे वैसे उतना ही हार्ड होगा सब्सटेंस। देखिए Mohs scale of mineral hardness is a qualitative ordinary scale, ये फ्रॉम वन टू टेन होता है, characterising scratch resistance of minerals through the ability of harder material to scratch softer material. Okay, तो ये आपका मोह स्केल के बारे में है, अगर एग्जाम में आ जाए ध्यान रखना है इस, इस किसके लिए, हार्डनेस ऑफ मिनरल सब्सटेंसेस के लिए। जैसे which of the following statement is false in respect to emulsions. Emulsions के बारे में कौन सी बात गलत लिखी हुई है वो आपने बताना है, कौन सा फॉल्स है। ऑप्शन देखिए, इमल्शंस हैव टू फेज। देखिए कह रहे हैं इमल्शंस में दो फेज होते हैं, तो बिल्कुल सही है, दो फेज तो होते हैं, डिस्पर्स फेज होता है, कॉन्टिन्यूअस फेज होता है। देखिए emulsions are liquid preparations containing two immiscible liquid. ध्यान रखना इमल्शंस में क्या होता है, दो इमिसिबल लिक्विड्स होते हैं। Okay, one of which is dispersed as minute globule into the other. जैसे emulsifying agent is added to the system, ठीक है, तो इमल्सिफाइंग एजेंट्स ऐड किए जाते हैं which form a film around the globules in order to scatter them indefinitely in the continuous phase so that stable emulsion is formed. Okay, बाकी क्या दिया है next option, emulsions are the finely divided solids which are dispersed. देखिए सॉलिड्स नहीं होते, इमल्शंस जो होते हैं लिक्विड इन लिक्विड होता है, इसमें दोनों ही फेज लिक्विड होती है, तो सॉलिड देखते ही आपने समझ जाना है गलत, तो ये ऑप्शन डी ही दिया हुआ है। ओके, ऑप्शन डी आपका गलत हो जाएगा। ओके, यही आपसे पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dash is defined as a process where all the living micro organism including bacterial spores are killed. All living micro organism, ठीक है, सारे के सारे ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है किल हो जाएंगे इंक्लूडिंग बैक्टीरियल स्पोर्स। ओके, देखिए डिसइंफेक्शन, डिकंटामिनेशन, स्टरलाइजेशन, तो ये आपका होता है ऑप्शन सी स्टरलाइजेशन होता है। Okay, next question, language of prescription used in olden days. तो ओल्डन डेज में जो है लैटिन हो जाएगी, जो प्रिस्क्रिप्शन की लैंग्वेज क्या थी, option C Latin.
नेक्स्ट है paste differ from ointment by contain. देखिए पेस्ट और ऑइंटमेंट का डिफरेंस आपको दिया हुआ हो बुक में, वो देख लेना, इसके ऊपर ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। देखिए zinc oxide, paraffin, finely powdered particle, preservative. देखिए paste differ from ointment by content, तो पेस्ट, पेस्ट जो होते हैं इनमें फाइनली पाउडर्ड पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, ऑप्शन आपका सी जो है राइट हो जाएगा। देखिए पेस्ट जो होते हैं इनमें क्या होता है, large amount of finely powdered solids, जैसे जिंक स्टार्च हो गया, zinc oxide, calcium carbonate, large amount में जो है पेस्ट में एज कंपेयर टू ऑइंटमेंट है ना, तो पेस्ट में ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। तो पेस्ट जो होते हैं थिक होते हैं और स्टिफ होते हैं, और जो ऑइंटमेंट्स होते हैं वो सॉफ्ट सेमी सॉलिड प्रेपरेशंस होती है। ओके, पेस्ट जो होते हैं लेस ग्रीसी होते हैं, ऑइंटमेंट्स होते हैं मोर ग्रीसी होते हैं। पेस्ट को कह रहे हैं जनरली अप्लाइड स्पैचुला से अप्लाई कर सकते हैं, और ये protective coating on the area जहाँ पर इनको मतलब अप्लाई करेंगे वहाँ पर प्रोटेक्टिव कोटिंग बना लेते हैं पेस्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is emulsifying agent. देखिए इमल्सीफाइंग एजेंट्स के ऊपर क्वेश्चन है जो किससे ऑब्टेन होते हैं, वेजिटेबल सोर्स से, ठीक है। तो इमल्सीफाइंग एजेंट्स के बारे में आपने पढ़ा होगा, कौन कौन से हैं जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, कौन कौन से हैं जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, जो कौन कौन से हैं जो कटाइनिक होते हैं, ये सारे। ओके, तो देखिए अभी जो है वेजिटेबल सोर्स का बताना है, वूल फैट, मिथाइल सेलुलोज, अकेशिया या जिलेटिन। तो ऑप्शन सी आपका अकेशिया जो होता है ना, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, जो इमल्सीफाइंग एजेंट है जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होएगा। ओके, बाकी देखिए नेचुरल इमल्सीफाइंग एजेंट जो वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं उसमें आपका गम अकेशिया जो आपको ऑप्शन में अकेशिया दिया हुआ था, tragacanth, agar, pectin, starch, Irish moss. Okay, और जो है emulsifying agents, natural emulsifying agent जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं, वूल फैट, एग योक और जिलेटिन याद रखना है। Okay, next which of the following statement is true for flocculated. देखिए एक आपका फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन होता है और एक होता है डीफ्लोकुलेटेड या नॉन फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन। इसके बारे में बातें दी हुई है, तो आपने बताना कि फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन के बारे में कौन सी बात ट्रू है, कौन सी बात सही है। देखिए हार्ड केक इज फॉर्म, तो फ्लोकुलेटेड, फ्लोक्यूलेटेड में क्या होता है, hard cake is not formed. Flocculated में हार्ड केक नहीं बनता, सेडिमेंट लूजली पैक्ड होता है। ओके, तो इसमें क्या होता है, हार्ड केक की फॉर्मेशन नहीं होती। रेट ऑफ सेडिमेंटेशन बिल्कुल सही बात है, हाई होता है, मैंने आपको बता रखा है। फ्लोक्यूलेटेड के एफ को आप जो है फास्ट से रिलेट करके याद कर सकते हैं कि फ्लोकुलेटेड में रेट ऑफ सेडिमेंटेशन फास्ट होगा, ते, तेजी से होगा, जल्दी होगा, हाई होगा। Okay, they are difficult to redisperse, तो बिल्कुल सही बात है ना, they are difficult to redisperse, they are easy to redisperse. देखिए इसमें हार्ड केक नहीं बनता तो इनको रिडिस्पर्स करना ईजी होता है। Okay, they are easy to redisperse, तो ये भी आपका जो गलत लिखा हुआ है। सस्पेंशन इज प्लीजिंग, देखिए प्लीजिंग ना हो के not pleasing, suspension is not pleasing in appearance. Okay, तो आपका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी। ओके, रेट ऑफ सेडिमेंटेशन हाई होता है फ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन में। ओके, जैसे in dry heat sterilization object is heated at, तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में ऑब्जेक्ट को हीट करता है 160 degree Celsius for 2 hour. Option देख लीजिए आप, जो है डी हो जाएगा 160 degree Celsius for 2 hour. ठीक है, तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो अपरेटस यूज होता है हॉट एयर ओवन यूज होता है। क्या होता है? हॉट एयर ओवन होता है। और मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में आपका ऑटोक्लेव यूज होता है। ओके, तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में याद रखना है, अपरेटस पूछते हैं हॉट एयर ओवन होता है। ओके, और जो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो बैक्टीरिया, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिस्ट्रॉय होते हैं वो कैसे होते हैं? तो इसमें होता है ऑक्सीडेशन होता है। ओके, और क्या होता है? डीनेचुरेशन होता है, ऑक्सीडेशन या डीनेचुरेशन। और जो आपका जो है ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में हो गया ऑक्सीडेशन डीनेचुरेशन। जो मॉइस्ट हीट होता है ना, मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन में आपका क्या होता है? कोएगुलेशन होता है। ओके, तो ये ध्यान रखना थोड़ा सा, इसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में जो ऑब्जेक्ट को हीट करेंगे 160 degree Celsius for 2 hour. Okay, तो देखिए ड्राई हीट स्टरलाइजेशन किसके लिए यूज करते हैं, ये भी क्वेश्चन बनते हैं। तो देखिए टैल्कम पाउडर जैसे आपके पाउडर्स के लिए, ऑयल्स के लिए जो है ड्राई हीट स्टरलाइजेशन को यूज़ किया जाता है। ओके, जैसे टैल्कम पाउडर हो गया, और जो मॉइस्ट है वो आप जैसे सर्जिकल ड्रेसिंग के लिए यूज़ करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in shake well before use label must be put on the, किसके ऊपर होगा शेक वेल बिफोर यूज? तो ये देखिए ऑप्थेल्मिक सस्पेंशन जो होते हैं ना उन पर होता है, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Creaming is a dash process. देखिए क्रीमिंग क्या है, रिवर्सिबल है, इरिवर्सिबल है, क्या है? क्रीमिंग जो है रिवर्सिबल फिनोमिना होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है क्रीमिंग क्या रिवर्सिबल है, meaning that redispersion of creamed emulsions can be done. Okay, typically with mild agitation. Next है which method of preparation of tablet is also known as, तो कौन सा मेथड इसको स्लगिंग भी कहते हैं, प्री कंप्रेशन भी कहते हैं, डबल कंप्रेशन मेथड भी कहेंगे। देखिए इनडायरेक्ट कंप्रेशन है, नेट ग्रैनुलेशन, ड्राई ग्रैनुलेशन या डायरेक्ट डायरेक्ट कंप्रेशन। तो ये आपका होता है जो ड्राई ग्रैनुलेशन जो होता है ना, तो इसी को ही स्लगिंग भी कहेंगे, प्री कंप्रेशन और डबल कंप्रेशन भी कहेंगे। ओके, देखिए slugging is another form of dry granulation, it is also known as pre compression या double compression. Okay, next which of the following is not an advantage of glass container का एडवांटेज कौन से नहीं है? देखिए ग्लास कंटेनर जो होता है केमिकल इनर्ट होता है, it is advantage. They are economical, ये भी एडवांटेज है। They can be easily clean, ये भी एडवांटेज है। तो कौन सी एडवांटेज नहीं है? तो कौन सी नहीं है? ऑप्शन सी। देखिए they can impart alkali and insoluble flakes. Okay, तो ये एडवांटेज नहीं होगी, डिसएडवांटेज हो जाएगी ना। नेक्स्ट है which of the following is true for evaporation under reduce pressure. देखिए इवेपोरेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर के बारे में कौन सी बात ट्रू है, कौन सी बात सही है बतानी है। देखिए it reduce the boiling point of solution. देखिए जब प्रेशर कम होगा, evaporation under reduce pressure, pressure reduce किया तो उससे क्या हो जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट भी रिड्यूस होगा। तो देखिए ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगा, reduce the boiling point of solution. Okay, next है ग्लास इज कंपोज्ड. देखिए ग्लास में प्रिंसिपल जो होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है। ओके, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, एस sorry B silicon dioxide S I O two. Okay, देखिए ग्लास में क्या होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड फंडामेंटल जो कॉन्स्टेंट होता है ग्लास का। जैसे normal mesh aperture size through which fine powder can pass, तो फाइन पाउडर के लिए पहले आपको सी नंबर पता होना चाहिए। तो मैं मैंने आपको बता रहा है coarse moderately, coarse moderately, fine, fine और वेरी फाइन, है ना। तो आपसे पूछा किसके लिए, फाइन के लिए, ये फोर्थ नंबर वाले के लिए पूछा है, ठीक है। तो इसका देखिए ऑप्शन देखिए one point seven M M, three fifty five micrometer, seven hundred ten M M या वन एटी माइक्रोमीटर। ओके, तो इसका जो है वन एटी माइक्रोमीटर हो जाएगा आपका आंसर। तो एक बार देखिए, एक तरफ सी नंबर लिख दिया मैंने, एक तरफ नॉमिनल मैश अपर्चर साइज लिख दिया। ओके, देखिए ये होता है कोर्स, फिर moderately coarse, moderately fine, fine और वेरी फाइन। ओके, तो आपसे पूछा फाइन के लिए, फाइन के लिए जो है सी नंबर एटी फाइव होगा, nominal mesh aperture size one eighty micrometer, ध्यान रखना है। इसमें जो है एक तो एम एम है जो कोर्स के लिए जो है, बाकी माइक्रोमीटर में है। ओके, नेक्स्ट है empty gelatin capsule will be having a moisture content of, तो इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। ओके, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.